नमस्कार किसान साथियों, आज हम हैं राजधानी मशीनरी जयपुर में और हमारे साथ है महेश जी, जिनसे हम बात करेंगे कुछ अच्छी मशीनों के बारे में। तो चलिए शुरुआत करते हैं। Welcome sir.
नमस्कार।
नमस्कार सर। तो सर मेरा पहला सवाल आपसे ये है कि इस मशीन का नाम क्या है और किस उपयोग में आती है मशीन?
सबसे पहले तो राजधानी एसोसिएट जयपुर की तरफ से सभी किसान साथियों को नमस्कार।
हम्म।
आपने हमारे साथ पहले भी कई वीडियो बनाए हैं ओगर के, ब्रश कटर के, उसमें ट्रॉली ओगर वगैरह के थे।
बिल्कुल सर। हाँ जी सर। हाँ जी।
आज हम इस मशीन के बारे में थोड़ी बात करेंगे। तो यह है Power Reaper आता है।
हम्म। Okay sir.
ये जो आगे का आप इसमें अटैचमेंट देख रहे हैं, ये ट्रैक्टर के आगे लगता है। तो कई बार ये रहता है कि ट्रैक्टर वगैरह अपने महंगा रहता है तो अफोर्ड नहीं कर पाते, तो उस स्थिति में ये Power Reaper बना है। इसमें खुद का इंजन आता है और इससे जितनी भी खड़ी फसलें हैं, जैसे पाँच छः फीट तक की हाइट की जो भी खड़ी फसलें हैं, जैसे गेहूं, जौ, ग्वार, रिजका, बरसीम वगैरह आसानी से काट सकते हैं।
ठीक है सर। सर मेरा आपसे अगला सवाल ये है कि इस मशीन के इंजन कितने सीसी का होता है और थोड़ा इंजन के बारे में आप विस्तार से बता दीजिए।
जी, इस मशीन में पाँच एचपी का ग्रीव्स कंपनी का इंजन आता है।
हम्म।
ग्रीव्स कंपनी का ज़्यादातर लोगों ने नाम सुना होगा क्योंकि जो अपने थ्री व्हीलर ऑटो चलते हैं उनमें सेम इंजन ये रहता है।
हम्म। हम्म।
डीजल ऑपरेटेड इंजन आता है। इस इंजन की डीजल की खपत बहुत ही कम है, 700 से 800 एमएल पर घंटे की खपत है।
हम्म। हम्म।
बहुत ही कम खर्चे में और कम मेंटेनेंस वाला इसमें इंजन लगा हुआ है।
हम्म, हम्म, हम्म।
जी
ठीक है सर। सर मेरा आपसे अगला सवाल ये रहेगा कि आपने इस मशीन की बेहतरीन मशीन की इतनी विशेषताएं बताई हैं और ये सब सुनकर हमारे किसान भाई इसको खरीद भी लेंगे, लेकिन उनके मन में संकोच रहेगा कि इसकी गारंटी क्या है, वारंटी क्या है, तो उस सब के बारे में आप थोड़ा सा बता दीजिए।
बिल्कुल, इसमें देखो ये दो पार्ट में आती है मशीन। पहला पार्ट आता है इसका इंजन का और पीछे गियर वेयर का आता है, दूसरा आता है इसका रीपर का।
हम्म। हम्म।
इसके इंजन की, क्योंकि बाकी तो लोहा है उसमें कोई ख़राब होने वाले चांस नहीं है।
हम्म।
इसके इंजन की कंपनी छः महीने की वारंटी देती है।
हम्म।
छः महीने में कोई भी दिक्कत हो तो आप हमारे यहाँ इसको भेज के रिपेयर करवा सकते हैं।
हम्म।
और पहली बात तो इसमें देखो दिक्कत आती नहीं है क्योंकि इंटरनेशनल कंपनी है, बहुत ही बढ़िया प्रोडक्ट बनाती है।
हम्म। हम्म। हम्म।
इसके इंजन्स वगैरह अपन काफ़ी बड़ी गाड़ियों में भी इसके इंजन आते हैं ग्रीव्स के।
हम्म।
और अगर कुछ दिक्कत हो भी जाए तो लोकल जो डीजल इंजन का काम करते हैं वो वहाँ भी इसको तैयार कर सकते हैं।
हम्म।
हमारे यहाँ भेज के करवाएं तो भी हम आप यहाँ भेज के तैयार करवा सकते हैं।
हम्म।
दूसरी चीज़ इसमें आगे आती है ब्लेडें वगैरह।
हम्म।
आप जैसा इसमें ये देख रहे हैं, इसमें ब्लेडें लगी हुई है, तो ये नॉर्मल जो थ्रेसर वगैरह में काम आती है या नॉर्मल जो रिपर वगैरह में काम आती है, ये ब्लेडें आराम से लोकल बाजार में भी मिल जाती है।
हम्म। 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 हम्म, हम्म, ठीक है सर।
जी
तो सर मेरा आपसे अगला सवाल ये रहेगा कि ये मशीन तो बहुत बेहतरीन है, इसकी विशेषताएं बहुत अच्छी हैं और सब खरीदना चाहेंगे, लेकिन क्या सब आसानी से खरीद सकते हैं?
जी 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 बिल्कुल, इस मशीन की कीमत एक लाख पैंतीस हज़ार रुपये है और यह राजस्थान सरकार से सब्सिडी अप्रूव्ड है, यानी चालीस प्रतिशत तक इसमें सब्सिडी मिल जाती है।
इसकी कीमत क्या रहेगी मशीन की? हम्म। हम्म। अच्छा सर। हम्म, हम्म, हम्म।
एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी से इसकी टेस्टेड रिपोर्ट आती है और अपने जो राजस्थान सरकार का एग्रीकल्चर विभाग है, यहाँ से इसको रजिस्ट्रेशन करवाना रहता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये सारी प्रोसेस वगैरह हमारी रहती है।
ठीक है सर।
आपको मशीन लेके उसके बाद में हमारा कोटेशन लगता है और बिल लगता है।
हम्म।
आपके सुपरवाइजर या ग्राम सेवक के थ्रू आप सब्सिडी भी ले सकते हैं। तो सब्सिडी काटने के बाद में ये नब्बे पचानवे हज़ार रुपये की पड़ती है।
हम्म। हम्म।
जी।
ठीक है सर। और मेरा अगला सवाल आपसे ये रहेगा कि सर जो किसान भाई जो बहुत दूर रहते हैं, आपकी कंपनी के आसपास जो नहीं रहते और आपकी मशीन जो खरीदना चाहते हैं, तो उनकी खरीदने का पूरा प्रोसेस क्या रहेगा, आप थोड़ा विस्तार में डिटेल में बता दीजिए।
जी। जी। बिल्कुल। जी, सबसे पहले तो ये बड़ी मशीन है तो भाई एक लाख पैंतीस हज़ार रुपये जो खर्चा करेंगे वो ऑनलाइन लेना प्रिफेर नहीं करते।
हम्म। हम्म। बिल्कुल सर।
भाई छोटी मोटी पंद्रह बीस हज़ार रुपये तक की मशीन तो हम ऑनलाइन भी मंगवा लेते हैं।
हाँ जी सर।
इसके लिए मैं तो ये निवेदन करूँगा कि सारे किसान भाई यहाँ जिनको लेनी है वो यहाँ आएँ, इसको देखें, इसकी क्या विशेषताएं हैं।
हम्म। हम्म।
जैसे विशेषताओं में इसकी बताऊँ, एक तो ये बेल्ट पे चलती है, इसका सारा सिस्टम बेल्ट का, तो आगे जैसे कोई पत्थर आ गया या लकड़ी आ गई तो ये कुछ डैमेज नहीं करेगी, इसका बेल्ट फ्री हो जाएगा, तो कि उससे मशीन का नुकसान नहीं होगा और खर्चा बचेगा।
हम्म। अच्छा सर। हम्म। बिल्कुल। अच्छा सर। हम्म।
दूसरी चीज़, इसके बेल्ट वगैरह हैं नॉर्मल बाजार में मिल जाते हैं, इसके टायर वगैरह हैं जो अच्छी ग्रिप है, जिस ट्रैक्टर के टायर आते हैं उस हिसाब से इसकी ग्रिपिंग आती है।
हम्म। हम्म।
उससे क्या होता है कि जैसे कई बार क्या है कि रेतीली मिट्टी होती है, भाई कई जगह तो समतल मिट्टी होती है, रेतीली मिट्टी होती है, वहाँ भी आसानी से ग्रिप करके मशीन चला सकते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म।
और इसमें देखें तो इसकी ब्लेड्स वगैरह इस हिसाब से लगी हुई है कि ज़्यादा चारे की वेस्टेज नहीं होती।
हम्म।
भाई इसमें जो किसान होते हैं, देखो मैं तो खुद किसान परिवार से हूँ, मैं चीज़ें जानता हूँ, चारा भी बहुत महत्वपूर्ण होता है।
हम्म, हम्म,
गेहूँ निकालते हैं, गेहूँ के साथ में पशुपालन करते हैं ग्रामीण एरिया में, तो इससे चारे का वेस्टेज नहीं होता, ज़्यादा से ज़्यादा ये दो इंची ऊपर से काटती है।
हम्म। हम्म।
तो ये सारी चीज़ें आप यहाँ आके देखें, इसकी और भी कई विशेषताएं हैं जो सारी वीडियो में बताना देखो पॉसिबल नहीं रहता, कैसे चलती है, क्या है, गियर सिस्टम है, आप आके देख के इसको ले सकते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म। हाँ जी बिल्कुल।
और फिर भी अगर किसी के किसान भाई को रहता है कि हाँ हम वीडियो से संतुष्ट हैं या वीडियो कॉल पे करके संतुष्ट हैं, तो अकाउंट में पैसे डलवाएं, हम मशीन आपके घर तक भिजवा देंगे।
हम्म। हाँ जी सर। अच्छा सर, तो सर मेरा आपसे अगला सवाल ये रहेगा कि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो मशीन ही खरीदना चाहते हैं, लेकिन कुछ लोग ऐसे भी होंगे जो आपकी कंपनी से जुड़ना चाहते हैं, डीलरशिप करना चाहते हैं, तो उन उस पूरे डीलरशिप का क्या प्रोसेस रहेगा वो थोड़ा बता दीजिए।
जी। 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 डीलरशिप के रहता है कि हमारे पास कई तरह की एग्रीकल्चर मशीनरी है, उनमें छोटी मशीनरी भी है, पाँच हज़ार से लेकर डेढ़ लाख रुपए तक की हमारे पास मशीनरी है, तो उनका व्यापार कर सकते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
और इस जैसी जो बड़ी मशीन है, इसमें ये रहता है कि खुद की तो जैसे कटाई कर ली, किराए पे भी इसको चला सकते हैं।
हम्म। हम्म।
गाँव में क्या है कि बीघा के हिसाब से कटाई होती है, तो मजदूर मिलना मुश्किल होता है।
हम्म, हम्म।
मजदूरों की समस्या ये आती है कि एक साथ कटाई का सीजन आता है, तो उस टाइम भाई पूरे गांव में एक साथ कटाई आ गई तो वहाँ मजदूरों की समस्या रहती है।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो ये मशीन लें, खुद का काटें, उसके बाद में खुद का काटने के बाद इसको किराए पे चलाएं। आ, मैं इतना दावे के साथ कह सकता हूँ कि आपने पंद्रह बीस दिन इसको आराम से बढ़िया चला लिया तो ये मशीन अपनी कीमत फ्री कर देगी, यानी मशीन बिल्कुल आपके फ्री हो जाएगी और लॉन्ग लाइफ चलने वाली चीज़ है, तो आगे भी इससे आप आराम से चला सकते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म। तो आपकी इस मशीन का मेन पॉइंट है कि आप किराए पे भी इसको चला सकते हैं और उनके भी पैसे की थोड़ी आमदनी हो जाएगी किसान भाइयों के।
बिल्कुल बिल्कुल आमदनी भी हो जाएगी और खुद की कटाई वगैरह करनी है तो वो भी आसानी से काम हो जाएगा।
ठीक है सर, तो मेरा आपसे आखिरी सवाल ये रहेगा कि बहुत सारी ऐसी कंपनियां होंगी जो इस बिल्कुल ये कि ये मशीन बेचते हैं, तो उनकी मशीन में और आपकी मशीन में क्या अलग अंतर है, क्या फ़र्क है, वो थोड़ा बता दीजिए।
जी। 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 हाँ बिल्कुल। यह सबसे पहली बात तो पूरी hundred percent made in India है, भाई चाहे इसके व्हील हो, चाहे आगे का रिपर हो, बेल्ट हो, जितना भी है मेड इन इंडिया मशीन है।
अच्छा सर। हम्म। हम्म।
तो आप अगर अपने देश से प्यार करते हैं, स्वदेशी चीज़ों से प्यार करते हैं तो ये लीजिए।
बिल्कुल सर। हाँ जी। हाँ।
दूसरी चीज़ है क्वालिटी की बात करें तो क्वालिटी में इसमें डीजल इंजन में तो हम देते हैं ग्रीव्स कंपनी का इंजन, और किसी भाई को पेट्रोल इंजन में चाहिए ये तो पेट्रोल इंजन में एक लाख बीस हज़ार रुपये की मशीन पड़ेगी, उसमें हम होंडा का इंजन देंगे, यानी दोनों ब्रांडेड इंजन देते हैं।
हम्म हम्म। हम्म। हम्म।
बाकी इसकी क्वालिटी वाइज कभी आपको कॉम्प्रोमाइज़ करना नहीं पड़ेगा। छोटी मशीनें भी हैं हमारे पास तो बहुत बढ़िया 5 स्टार रेटिंग की हमारे पास सारी मशीनें हैं, चाहे बड़ी हो छोटी हो।
हम्म। हम्म।
हमारा उद्देश्य मशीनें बेचना नहीं है, हमारा उद्देश्य है किसान भाइयों की इनकम कैसे बढ़े, उनको कम खर्चे में उनकी जैसे फसल काटने का काम हो, दवाई छिड़ दवाई छिड़कने का काम हो, तो कम से कम खर्चे में वो अपना काम कर सके, समय भी बचा सके और उससे आमदनी भी बढ़ेगी, साथ में यह है कि उनकी समय की भी बचत होगी।
हम्म। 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 हम्म।
जी
तो किसान भाई आपको ये सब समझ आ गया हो कि महेश जी का जो कंपनी का जो मेन टॉपिक है वो ये है कि वो क्वालिटी पे भरोसा करते हैं, क्वांटिटी पे नहीं। और जो मशीनें उनकी जितनी मशीनें सब इंडिया में बनी, हमारे देश में बनी हुई है, तो बाहर का कोई भी सामान इस्तेमाल ही करते नहीं है। Thank you so much sir, आप आए यहाँ पर, आपने अपना इतना महत्वपूर्ण समय निकाला और इतनी बेहतरीन मशीनों की जानकारी दी। Thank you so much, thank you so much.
जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
तो किसान भाइयों, मैं आपसे उम्मीद करती हूँ कि आप सबके लिए जानकारी, बेहतरीन मशीन की जानकारी काफ़ी लाभदायक रहेगी। और अगर आपको और जानकारी चाहिए तो अधिक जानकारी के लिए आप संपर्क कीजिए नीचे दिए गए नंबर पे, और यहाँ पे कंपनी में आकर भी महेश जी।